नमस्कार दोस्तों, Micro mill में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं एम एस पल्वलाइज़र के बारे में, उसके अलग अलग मॉडल के बारे में। इस वीडियो को चालू करने से पहले जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। आज हम बात करने वाले हैं एम एस पल्वलाइज़र के बारे में, जिसको आटा चक्की भी बोला जाता है। सामान्य रूप से दो प्रकार की आटा चक्की सब जगह पे पाई जाती है। एक तो होती है पत्थर वाली और एक होती है बिना पत्थर की। जो पत्थर वाली आटा चक्की होती है, जो पत्थर से पिसाई करती है, लेकिन उसमें कुछ कुछ अंतर के बाद पत्थर का मेंटेनेंस लगा रहता है। उससे छुटकारा पाने के लिए इस प्रकार की आटा चक्की ज़्यादा पसंद करते हैं। इस प्रकार की आटा चक्की को ज़्यादा पसंद करने का कारण यही है कि इसमें मेंटेनेंस बहुत ही कम है और जिस हिसाब का बारीक चाहिए उस हिसाब के लिए अलग अलग साइज़ की जाली आती है। जैसे जिस हिसाब का बारीकनेस चाहिए उस हिसाब का बारीकनेस वाली जाली सेट करो और कोई सा भी आटा आप उसके अंदर पीस सकते हो। कोई सा भी अनाज का आटा आप कर सकते हो, जैसे कि गेहूँ है, चावल है, ज्वारी है, मक्का है, बाजरी है, कोई भी ग्रेन्स के यानी अनाज के आटा आप पीस सकते हो। इस मशीन को 2in1 machine भी बोला जाता है क्योंकि ये सभी प्रकार के अनाज तो पीस ही लेती है, लेकिन साथ साथ में मसाले भी आसानी से पीस लेती है। इस मशीन को चलाना बहुत ही आसान है। इस मशीन को कहीं पे भी छोटी सी जगह में भी सेट कर सकते हो क्योंकि ये बहुत ही कम जगह में सेट हो सकती है। इस मशीन में हमारे पास करीबन दो एचपी से लेकर दस एचपी तक के अलग अलग मॉडल है। उसमें भी सिंगल चैम्बर वाले मशीन अलग होते हैं और डबल चैम्बर वाले मशीन भी अलग होते हैं। सिंगल चैम्बर में एक ही चैम्बर रहता है, उससे पूरा पिसाई एक ही चैम्बर से होता है और डबल चैम्बर में पहले चैम्बर बारीक कर लेता है और फिर दूसरे चैम्बर को देता है। उसके कारण जाली का मेंटेनेंस भी कम होता है और उस मशीन से आप कमर्शियल काम भी कर सकते हो। इस मशीन के साथ में एक कंटेनर आता है, एक कॉटन बैग आता है, चैम्बर को क्लीन करने के लिए एक ब्रश आता है और आठ अलग अलग साइज़ की यानी कि ज़ीरो से सात नंबर की अलग अलग जाली आती है। उसके अलावा कंटेनर पे लगने वाली एक रिंग आती है जिसके साथ आप चैम्बर को कनेक्ट कर सकते हो। और एक अलग से हॉपर आता है। उस हॉपर के कारण आप लंबी जो चीज़ है जैसे कि मिर्ची है, हल्दी है, वो आसानी से आप उसके अंदर से पीस सकते हो। आप इस बिजनेस के बारे में और मशीन के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे दिए हुए नंबर पे आप हमें कॉल करिए और जो भी डिटेल्स आप मशीन के बारे में जानना चाहते हैं, हमारे एग्जीक्यूटिव आपको उसकी पूरी संतोषकारक डिटेल देंगे। धन्यवाद।